नमस्कार दोस्तों, हिंदी चेस्पेस इंडिया चैनल पर मैं निकलेश जयना, आप सभी का हार देग अबने दन करता हूं, दोस्तों, भारत की वैशाली आर, जो की महिला गर्ण मास्टर हैं, साथी साथ भारत की नमबर तीन महिला खिलाडी है, करन जो विश्व रैंकिंग च इंडरनैशनल शतरंज में जो ऑनलाई शतरंज चल रही है, महिला शतरंज की उस पर धमाका कर दिया है, महिला स्पीड शतरंज जो विश्व शतरंज संग द्वारा आयजुत की जा रही है, उसमें पहले तो वो ग्राइंटी पे पहुंची, और उसके बाद अब वो उसके पहले quarter final को cross करते हुए, semi final पर जाकर पहुंच गई है, बड़ी बात यह है कि कोनेरू हमकी quarter final के पहले ही बाहर हो गई इस tournament से, तो इसी लिए इस बात के माईने और बढ़ जाते हैं, उन्होंने काफी सारे मुकाबले खेले हाला कि tournament blitz खेला जा रहा है, तो हर मुकाबले को जांचना परकना, blitz में हम जानते हैं काफी सारे up and down होते हैं, लेकिन एक मुकाबला, मुझे रगा कि news भी बात ओ, आपके साथ की कैसे आप इसके बारे में ख़बर पढ़ सकते हैं, तो पहले देखते हैं कि आप कैसे वहिशाली के बारे में खबर सकते हैं, तो वहिशाली क को मिलेगी और यहां पर आप क्लिक करेंगे तो यह खबर आपकी पूरी अंदर खुल जाएगी इसको आप अच्छे से पढ़ सकते हैं यहां पर हमने विस्तार से बताया है कि एंटोनेटा से कैसे जीती है उनके खास गेम को हमने यहां पर सामिल किया आप डाउनलोड कर सकते ह भी ऋपर दाली है जिसको जीत करकर वह पहुंच गई हैं सेमी फाइनल और सेमी फाइनल में जिन से उनका सामना होगा अनना उशेनीना उनका भी फोटोग्राफ यहां पर है हम भी बहार होई कैसे बहार हुई उसका Detail है और उसके बाद कब-कब यह टोनामेंट होगा कौन- www.chessbase.in में हिंदी सेक्शन में जा करके ये खबरें आप विस्तार से पढ़ सकते हैं तो अब बात करते हैं उनके एक मुकाबले की काफी छोटा मुकाबला है किस से था एंटोनिटा स्टेफनोबा स्टेफनोबा बुलगारिया के खिलाडी है और विश्व चैंपियन रह चुकी है तो किसी विश्व चैंपियन को मातर 13-14 चालों में हरा देना ये बताता है कि वैशाली ने उनकी उपर किस तरह का प्रेशर बनाया था तो आईए देखते हैं इस मुकाबले को यहाँ पर आप देख सकते हैं नाइट फ्री, डी फाइफ, जी थ्री, जी सेक्स, बिशप जी टू, बिशप जी सेवन तो यहाँ पर ब्लैक ने जो है यहाँ पर स्टेफनोवा थी, वाइट जो है वैशाली थी तो तीन चालों हो चुकी है दौनों साइट से आप देखियो, फैंचिटो का सेट अप है और यह एक्चुली में गुरूनफिल्ड डिफेंस खेला जा रहा है ब्लैक की तरप से, जिसमें वाइट ने जो है जी थ्री सेट अप लिया है, फैंचिटो सेट अप लिया यहाँ पर, ओके, D4, यहाँ तक सब ठीक था, नाइट F6 दौनों तरप से डेवलप्मेंट कर रही है, वाइट से यहाँ पर इन्हों ने वैशाली ने कैसल कर ली, ब्लैक ने यहाँ पर C6 खेला एंड नाव वैशाली खेलती है, B3, मतलब अपने बिशाप को जो है देन Bishop B2, एंड नाव A5 खेला उनों है, एक्चुली मैं यहाँ पर जो Most Natural Moves है, या तो Bishop F5 है, या फिर Knight BD7 है, लेकिन Estef Nova ने शायद, क्योंकि वो अल्रेडी शुरुवात में पीछे चली गई थी, जो यहाँ पर White चाहिए, तो A5 को A4 से रोक सकता है, या फिर चाहिए, तो C4 यहाँ पर immediate कर सकता है, लेकिन वैशाली ने अपने development को importance दिया और Knight BD2 खेला, ओके, यहाँ पर Estef Nova फिर से A4 खेलती है, अब आप position देखींगे, तो आपको दिख रहा है कि Black जो है, वो अपने pieces को अभी भी develop नहीं कर रहा है, उसने अल्रेडी यहाँ पर दो चालें जो है, वो अपने एक pawn Q पर लगा दिया है, यहाँ पर उसको कितना advantage मिलने वाला है, पता है नहीं, तो यहाँ पर वहिशाली ने immediately center पर attack किया C4, और actually में technically वह वहिशाली यहाँ पर बेटर हो चुकी है, अब A into B3, A into B3, Rook A1, QA1 करने के बाद, इसे फाइदा Black को बस यह हुआ कि एक पीस जो वह एक्सचेंज हो गया, नाइट A6 खेला उन्होंने यहाँ पर, वहिशाली ने यहाँ पर खेला Knight E5 पहले, और स्टेफ नोबन ने खेला Queen B6, वहिशाली ने खेला BC3, अब उनका idea कुछ था यहाँ पर BC3 का, आने वाले समयमन का idea यह भी था कि definitely वह अपने Rook को भी धर पर ला सकती है, और यहाँ से भी pressure डाल के खेल सकती है, अगर यहाँ पर C4 पे एक्सचेंजेज होते हैं तो, तो B spawn के towards, लेकिन यहाँ पर स्टेफ नोबा जो की खेलाडी से गलती हुई और यह मुकाबला उन्होंने यहीं पर resign कर दिया, तो वैशाली के सामने सिर्फ 14 चाल में विश्व चैंपियन, पूर विश्व चैंपियन का resign कर देना, अपने आप में बड़ी बात है, और मुझे अच्छी बात इसमें यह लग रही है कि मैं बातमी चैस उलंपियाड में भी प्रेजेंट था वहाँ पर और जब भारती टीम चूकी थी और छटवे नंबर पर रह गई थी वूमेंस में, तो वहाँ पर definitely एक ऐसे खिलाडी की कमी खल रही थी, जो कि यूवा हो और बड़े खिलाडियों को मात दे सकता हो, तो अ अलेक्जेंड्रा गोरिया चाकीना को पराजित किया, जो कि विश्व नंबर तीन है, इसी टोर्नामेंट में पहले उन्होंने, और उसके बाद स्टेफनोवा को पराजित किया, और उसके बाद अभी तो उन्होंने तुल्मुक को पराजित कर दिया, मंगोलियों के लाड़ तो मेरे आपको हमारे वीडियो पसंद आये होंगे अपने सुझाओ हमें जरूर्द्या याद रखें शत्रज की हर चोटी बड़ी खबर के लिए जुड़े रहें सुझा हमें जरूर्द्या याद ौर्द्या याद रहें झाल झाल